नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel few minute study में। दोस्तों, बिहार बोर्ड की तरफ से बहुत बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, जो भी छात्र 2021 में मैट्रिक या इंटर का एग्ज़ाम देने वाले हैं उसके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, सालों भर कोरोना के कारण छात्रों का पढ़ाई पूरा नहीं हो पाया है, लेकिन बोर्ड ने जो एग्ज़ाम डेट तय कर दी है, इसके लिए छात्र बहुत परेशान हो रहे थे कि कैसे आप एग्ज़ाम देंगे। यानी नहीं सिलेबस में कटौती की गई है, ना ही कुछ पैटर्न में बदलाव बदलाव किया गया है। लेकिन आपको बता दें, आज के इस वीडियो में आपके लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं कि बिहार बोर्ड ने कुछ पैटर्न में चेंज कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या पैटर्न में चेंज किया है और प्रश्न कैसा रहेगा और कैसे पूछेगा बिहार बोर्ड और कितना का जवाब देना होगा, यानी पूरी जानकारी आज के इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, ताकि ऐसा ही लेटेस्ट वीडियो का हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे, ताकि उससे आप फ़ायदा उठा सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं, अभी तक वीडियो को शेयर नहीं की हो तो जल्दी से शेयर कर दीजिए, ताकि उससे भी अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, ताकि उसे भी पता चल जाए कि क्या बिहार बोर्ड ने न्यू पैटर्न जारी किया है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि यहाँ पर आर्टिकल, यहाँ पर हिंदुस्तान का आर्टिकल दिख रहा होगा आपको, हिंदुस्तान ई पेपर का आर्टिकल है। ये न्यूज़ मैं आपको जो पढ़ के बताने वाला हूँ वो आज के पेपर में भी छपा गया है, लेकिन आपको मैं आर्टिकल में सेम वही लिखा गया है, वही आर्टिकल मैं आपको पढ़ कर बता रहा हूँ। आप चाहें तो हिंदुस्तान पेपर भी अपने से पढ़ सकते हैं या इस आर्टिकल को भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं और न्यूज़ को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं, यहाँ पर दिया हुआ bihar board eleventh twelfth exam 2021, यानी रसायन शास्त्र के सिलेबस में कटौती नहीं, बढ़े हैं प्रश्नों के विकल्प। जी हाँ दोस्तों, रसायन शास्त्र के सिलेबस में कटौती तो नहीं की गई है, लेकिन प्रश्नों के विकल्पों में बढ़ोतरी जरूर हुई है। जी हाँ दोस्तों, हर सब्जेक्ट में यानी ऑल सब्जेक्ट में ऐसे ही कुछ न कुछ पैटर्न चेंज देखने को मिल रहा है। बिहार बोर्ड लगातार हर दिन एक न्यूज छपवा रहा है, यानी आर्टिकल के माध्यम से छात्रों को ये सूचित कर रहा है कि हर सब्जेक्ट में कुछ न कुछ पैटर्न चेंज किए गए हैं, जिससे छात्रों की परीक्षा देने में आसानी हो। यानी आज इसके आज के इस वीडियो में हम रसायन शास्त्र के बारे में जानेंगे कि रसायन शास्त्र के सिलेबस में कटौती नहीं हुई है, लेकिन प्रश्न के विकल्प में क्या चेंज हुए हैं उसको जानेंगे। तो चलिए पढ़ लेते हैं पूरे आर्टिकल को। तो देखिए यहाँ आपके सामने दिख रहा होगा कि B S E B Bihar board exam 2021 intermediate वार्षिक परीक्षा 2021 के रसायन शास्त्र के सिलेबस में कोई कटौती नहीं की गई है, बल्कि छात्रों को उत्तर देने में सुविधा हो इसके लिए विकल्पों विकल्पों की संख्या बढ़ाई गई है। एएन कॉलेज के रसायन शास्त्र शिक्षक प्रोफेसर अनिल कुमार सिंह के अनुसार बिहार बोर्ड ने रसायन शास्त्र में वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में विकल्पों की संख्या बढ़ा दी है। जी हाँ दोस्तों, वस्तुनिष्ठ और लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों की संख्या में बढ़ोतरी की है। पहले पूरे वीडियो को देख लीजिए, आपको अपने आप समझ में आ जाए क्या मैं कहना चाहता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा गया प्रोफेसर सिंह की माने तो हर सेक्शन में लगभग दुगुने प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी हर सेक्शन में लगभग दुगुने प्रश्न पूछे जाएंगे। इससे उत्तर देने में छात्रों की आसानी होगी। हिंदुस्तान कार्यालय में आयोजित इंटर परीक्षा की टेली काउंसलिंग में प्रोफेसर अनिल कुमार सिंह ने परीक्षार्थियों को टिप्स देते हुए यह जानकारी दी कि काउंसलिंग के दौरान छात्र बार बार सिलेबस की कटौती संबंधी सवाल पूछ रहे थे। इस पर प्रोफेसर अनिल सिंह के कि बिहार बोर्ड ने सिलेबस में कोई कटौती नहीं की। उसने प्रोफेसर अनिल सिंह ने बताया कि बिहार बोर्ड ने सिलेबस में तो कोई कटौती नहीं की है, हर चैप्टर से प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी हर चैप्टर से प्रश्न पूछे जाएंगे। चूँकि इस बार प्रश्नों की संख्या अधिक होगी, आपने जो भी चैप्टर पढ़ा है उससे आपको उत्तर देने में कोई परेशानी नहीं होगी। यानी बिहार बोर्ड ये कह रहा है कि आप हर चैप्टर को पढ़िए, हर चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे, लेकिन आपको परेशानी उत्तर देने में कोई परेशानी नहीं होगी। यानी जो प्रश्न पूछा जाएगा उसमें आपको प्रश्न में कोई परेशानी उत्तर देने में नहीं होगी। लिखा गया है कि छूटने वाली दिक्कतें नहीं होगी, यानी प्रश्न छूटने वाली दिक्कतें नहीं होगी। आगे लिखा है कि हर चैप्टर से वस्तुनिष्ठ, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। उन्होंने बताया कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न सत्तर, लघुत्तरीय प्रश्न बीस और दीर्घोत्तरीय प्रश्न की संख्या यहाँ पर छः होगी। यहाँ पर आपको बता दें कि पचास ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, पचास वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं जिसका जवाब देना अनिवार्य होता है, यानी पचास ऑब्जेक्टिव का जवाब देना अनिवार्य होता है। लेकिन इस साल कोरोना के कारण छात्रों को पढ़ने में परेशानी होने के कारण बिहार बोर्ड ने सत्तर क्वेश्चन कर दिया, यानी सत्तर क्वेश्चन रहेगा जिसमें से आपको सिर्फ पचास का जवाब देना होगा, यानी बीस क्वेश्चन एक्स्ट्रा रहेगा। इससे छात्रों को बहुत ही मदद मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, आप जानते हो कि 2020 में साठ क्वेश्चन पूछे गए थे जिसमें से पचास क्वेश्चन का जवाब देना था, लेकिन सत्तर क्वेश्चन इस बार पूछे जाएंगे 2021 में और सिर्फ पचास क्वेश्चन का जवाब देना होगा। आगे लिखा है कि बीस और दीर्घोत्तरीय छः प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कुल मिलाकर प्रश्नों की संख्या छियानवे हो सकती है। इसमें से छात्रों को अड़तालीस प्रश्नों का जवाब देना होगा।
यानी छियानवे प्रश्न कुल मिलाकर रहेगा और 48 सिर्फ यानी आधा प्रश्न का जवाब देना होगा। तो आगे बताते हैं कि अंतिम समय में बेहतर हो बेहतर होती है तैयारी, जमकर पढ़ाई करें। परीक्षा का तैयारी के संबंध में छात्रों के सवाल का जवाब देते हुए प्रोफेसर अनिल ने कहा कि दो महीने तैयारी के लिए काफ़ी होते हैं, जितना अब तक पढ़ा है उसी का अभ्यास करें। अभी लगभग दो महीने हैं, इसमें हर दिन सात से आठ घंटे की पढ़ाई करें, लिखने का अभ्यास करें, इससे परीक्षा हॉल में गलतियां कम होगी। न्यूमेरिकल में कम प्रश्न रहेंगे। प्रोफेसर अनिल ने कहा है कि न्यूमेरिकल में कम प्रश्न रहेंगे, यानी जिसमें छात्रों को परेशानी होती है वो क्वेश्चन कम रहेंगे। आगे लिखा है कि प्रोफेसर अनिल ने कहा है कि इस बार न्यूमेरिकल से प्रश्न कम रह सकते हैं, ज़्यादातर प्रश्न बिना न्यूमेरिकल करेंगे। इससे छात्रों को बम्पर ऑफर मिल रहा है कि ज़्यादा प्रश्न बिना न्यूमेरिकल वाला होगा, जिससे छात्रों को बहुत ही आसानी के साथ एग्जाम होगा, इससे उत्तर देने में आसानी होगी। उन्होंने बताया कि डायग्राम नहीं बनाना है, यानी डायग्राम भी इस साल नहीं बनाना होगा। बस हर चैप्टर से बेसिक तैयारी ज़रूर कर लें, यानी आपको हर चैप्टर को पढ़ना है, थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, जिससे आपको उसके संबंध में जो भी क्वेश्चन पूछे जाए तो उसका जवाब आसानी से दे सके। इसके अलावा उन्होंने पाँच साल के प्रश्नों से अभ्यास करने की भी सलाह दी है। प्रोफेसर अनिल कुमार सिंह के अनुसार ऐसा रहेगा पैटर्न, यानी आपके स्क्रीन पर देख रहा होगा कि कुल सौ अंक का प्रश्न पूछा जाता है केमिस्ट्री में, जिसमें से सत्तर अंक का सैद्धांतिक प्रश्न और प्रायोगिक प्रश्न तीस अंक का, यानी तीस अंक का आपका प्रैक्टिकल रहेगा और सत्तर अंक का सैद्धांतिक प्रश्न रहेगा। आपको बता दें कि आगे लिखा है कि प्रश्नों का प्रकार कुल प्रश्न कुल प्रश्न जवाब देना है, यानी सत्तर प्रश्न रहेंगे, पैंतीस का जवाब देना है और पैंतीस का अंक है। लघु उत्तरीय प्रश्न में बीस क्वेश्चन रहेंगे, दस क्वेश्चन का जवाब देना होगा और बीस अंक मिलेंगे। और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में छः क्वेश्चन रहेगा, तीन क्वेश्चन का जवाब देना है और पंद्रह अंक का होगा यह क्वेश्चन। आपके आपके बता दें, आपको बता दूं कि महत्वपूर्ण चैप्टर आपको बता दें कि यहाँ पर लिखा गया है कि physical chemical kinetic surface chemistry, इस तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, यानी लिखा गया है कि यहाँ से कुछ यानी महत्वपूर्ण जो चैप्टर यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं physical chemical kinetics surface chemistry, thermodynamics, electrochemistry, organic alcohol, aldehyde and ketone, carbo carbohydrate, acid amines inorganic, P block elements, D block elements, coordinator compound. इस तरह से इस चैप्टर से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप लोग ध्यानपूर्वक इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ज़्यादा फोकस इस चैप्टर पर करिए ताकि ताकि आपको अच्छा अच्छा से आपका परीक्षा जाए, यानी ज़्यादा क्वेश्चन इसी से पूछे जाएंगे तो आप बेहतर कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आगे के वीडियो को पाने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर सब्जेक्ट का धीरे धीरे करके मैं आपको बताऊंगा कि किन सब्जेक्ट में कितना पढ़ना है और कैसा रहेगा पैटर्न। और मैट्रिक वाले स्टूडेंट को लिए मैं बताना चाहूँगा कि उसका भी सब्जेक्ट में कुछ ना कुछ पैटर्न चेंज रहेगा, इसीलिए मैं बता दूँ कि वो भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही कुछ नोटिफिकेशन आता है उसकी जानकारी मैं सबसे पहले आप तक पहुंचा दूंगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching this video.